हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास की। राजस्थान के इतिहास के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था और आज उसी को आगे बढ़ाते हैं। प्यारे दोस्तों, पढ़ रहे थे मारवाड़ के इतिहास के बारे में और मारवाड़ के इतिहास में हम पढ़ रहे थे, पिछली क्लास में हमने किया था किसकी, अजीत सिंह के जिक्र की बात की थी भाई, अजीत सिंह के जिक्र किया था और अजीत सिंह का जिक्र करने के पश्चात हम इसके बाद जो पढ़ने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, इसके बाद जो शासक बनता है मारवाड़ का, कौन बनता है भाई? मारवाड़ का जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों अजीत सिंह के बाद कौन बनता है? अभय सिंह शासक बनता है, बनता है अभय सिंह शासक बनता है। चलिए प्यारे दोस्तों, यहाँ पर बात करते हैं अभय सिंह। अभय सिंह, अभय सिंह शासक बनता है 1724 में और सत्रह सौ उनचास तक शासन करता है। कहाँ तक शासन करता है? सत्रह सौ उनचास तक शासन करता है। अभय सिंह शासक बन जाता है भाई। अभय सिंह शासक बन जाने के पश्चात यहाँ पर देखिएगा अजीत सिंह को मार दिया जाता है, उसके बेटे भक्त सिंह के द्वारा मार दिया जाता है। भक्त सिंह के द्वारा मार देने के पश्चात इसका छोटा भाई था भक्त सिंह, ये अभय सिंह छोटे भाई के द्वारा इसको मरवा देता है। किसको? अजीत सिंह को। अजीत सिंह को मरवा देने के पश्चात कहा जाता है अब क्या होता है कि जो भक्त सिंह है दूसरा पितृहंता शासक माना जाता है या पितृहंता राजा माना जाता है। ठीक है, मारवाड़ का दूसरा पितृहंता कहा जाता है, वो किसको कहा जाता है? भक्त सिंह को कहा जाता है। अब बात करें प्यारे दोस्तों, पहला तो मालदेव था, आपने देखा है राव गांगा की मृत्यु की थी इसने, राव गांगा को मार दिया था। मार देने के पश्चात यहाँ पर भक्त सिंह के द्वारा को मार दिया जाता है, अपने पिता अजीत सिंह को मार दिया जाता है। अपने पिता अजीत सिंह को मार देने के पश्चात उसका बड़ा भाई अभय सिंह शासक बन जाता है। कहाँ का? मारवाड़ का। और जो मारवाड़ का शासक बनता है कहाँ से? 1724 से लगाकर सत्रह सौ उनचास तक शासन करता है। कहाँ तक शासन करता है भाई? सत्रह सौ उनचास तक शासन करता है। और सत्रह सौ उनचास की बात करें प्यारे दोस्तों, यहाँ पर अभय सिंह को, अभय सिंह ने भक्त सिंह को कहा जाता है राज, राजाधिराज की उपाधि दी और नागौर का ठिकाना भी दिया। ठीक है, इसको अभय सिंह ने अपने छोटे भाई इसके भक्त सिंह के द्वारा कहा जाता है अपने पिता की हत्या कर दी जाती है। पिता की हत्या कर देने के पश्चात कहाँ का उसके बड़े भाई को शासक बना दिया जाए। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि अभय सिंह ने किसको, अभय सिंह ने अभय सिंह ने बख्त सिंह को बख्त सिंह को राज रा, राजेश्वर राजेश्वर की उपाधि दी और राजेश्वर की उपाधि देने के पश्चात कहा जाता है कि इसको नागौर का ठिकाना दिया जाता है। कौन सा ठिकाना दिया जाता है भाई? राजा धीराज, राजा धीराज, राजा राजा धीराज, राजा धीराज की उपाधि दी, उपाधि दी और नागौर का ठिकाना दिया और नागौर का ठिकाना दिया। तो दिया भाई ये नागौर का ठिकाना जो दिया जाता है वो अभय सिंह को दिया जाता है, सॉरी अभय सिंह के द्वारा किसको दिया जाता है? बख्त सिंह को दिया जाता है। और बख्त सिंह की चर्चा करें तो कहा जाता है कि इसने अहमदाबाद युद्ध और कहा जाता है सरबुलंद खां के मध्य हुआ था। अहमदाबाद युद्ध की बात करें, कौन से युद्ध की बात करें? अहमदाबाद युद्ध, अहमदाबाद युद्ध, अहमदाबाद युद्ध जो होता है प्यारे दोस्तों, ये अभय सिंह की बात करें, अभय सिंह वर्सेज सरबुलंद, सरबुलंद के मध्य होता है। ठीक है, इसमें कहा जाता है कि अभय सिंह विजय हो जाता है। इस युद्ध में कौन विजय हो जाता है? अभय सिंह की विजय हो जाती है और अभय सिंह की विजय होती है। कहा जाता है कि प्यारे दोस्तों इस युद्ध का आंखों देखा हाल का वर्णन वीरभान ने अपनी राज राज रूपक रचना में किया। इस युद्ध का आंखों देखा हाल, इस युद्ध का, इस युद्ध में कौन विजय होता है? सबसे पहले तो यहाँ पर इस युद्ध में, इस युद्ध में अभय सिंह विजय होता है, होता है। ठीक है, नेक्स्ट, इस युद्ध का, इस युद्ध का आंखों देखा हाल, आंखों देखा हाल, आंखों देखा हाल, जो आंखों देखा हाल वीरभान ने, ने अपनी पुस्तक, अपनी पुस्तक राजरूपक, में वर्णित किया। इसमें किया भाई, इस वर्णन वर्णन किया गया, अर्थात इस युद्ध का जो आंखों देखा हाल है वो कहाँ पर वर्णित किया गया? राजरूपक पुस्तक में वर्णित किया गया। और वो किसके द्वारा किया जाता है? वीरभान के द्वारा किया जाता है। अहमदाबाद युद्ध का पूरा का पूरा वर्णन किसके द्वारा किया जाता है? इसके पश्चात बात करें कि हुरडा सम्मेलन में किसने भाग लिया था, किसमें भाग लिया था भाई? हुरडा सम्मेलन जो होता है सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस को हुरडा सम्मेलन होता है। कहाँ पर होता है? उदयपुर में होता है प्यारे दोस्तों। और हुरडा सम्मेलन भी देखिए, हुरडा सम्मेलन की बात करें, हुरडा सम्मेलन, हुरडा सम्मेलन होता है। और हुरडा सम्मेलन जो होता है प्यारे दोस्तों ये होता है सत्रह जुलाई। कब होता है? सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस को होता है। सत्रह सौ चौंतीस को कहाँ हो जाता है? हुरडा भीलवाड़ा में पड़ता है भाई, भीलवाड़ा नामक स्थान पर हुरडा। ये हुरडा सम्मेलन की बात करें तो ये सवाई जयसिंह के मान, जो जयपुर का शासक था सवाई जयसिंह, उसके दिमाग की उपज मानी जाती है। और इस हुरडा सम्मेलन क्यों किया गया था? ये हुरडा सम्मेलन मराठाओं के खिलाफ किया गया था। क्यों किया गया था भाई? मराठाओं के खिलाफ किया गया था, मराठाओं से लड़ने के लिए किया गया था। अर्थात मराठाओं के खिलाफ, मराठाओं के खिलाफ एकजुट होकर, एकजुट होकर राजस्थान के सभी राज्यों राजाओं के द्वारा क्या किया गया था? लड़ने के लिए योजना बनाई गई थी। अर्थात मराठाओं के खिलाफ हम सारे मिलकर एक साथ लड़ेंगे तो मराठा स्वतः ही हार जाएंगे और राजस्थान से भाग जाएंगे, ऐसी योजना बनाई गई थी। लेकिन कहा जाता है कि अपनी खुद की पर्सनल इमेज को देखते हुए कहा जाता है कि यहाँ पर इसमें सहमतता नहीं बन पाई और कहा जाता है यह सम्मेलन असफल हो गया। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा? जगत सिंह के द्वारा की जाती है भाई। किसके द्वारा की जाती है? जगत सिंह के द्वारा की जाती है। और इसमें जयपुर का कौन भाग लेता है? सवाई जयसिंह भाग लेता है। ठीक है, चलो तो इस हुरडा सम्मेलन में भाग लिया था अभय सिंह ने, तो इसी सम्मेलन में अभय सिंह ने भी भाग लिया था। अभय सिंह ने सिंह ने इस सम्मेलन में में भाग लिया था, लिया था। ठीक है, तो हुरडा सम्मेलन में भाग लेने वाला ये मारवाड़ का शासक था। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको कि भाई मारवाड़ से किसने साथ भाग लिया था। चलिएगा नेक्स्ट बात करें प्यारे दोस्तों, अब अभय सिंह के द्वारा क्या क्या करवाया जाता है उसका ध्यान रखें। तो अभय सिंह के द्वारा जोधपुर का जो परकोटा है उसको पक्का करवाया गया था। जोधपुर दुर्ग का पक्का परवाटा परकोटा का निर्माण किया गया। जोधपुर जोधपुर दुर्ग के पक्के परकोटे का निर्माण करवाया गया, परकोटा बनाया, ठीक है, इसके द्वारा अभय सिंह के द्वारा। उसके बाद बात करें ये जोधपुर का परकोटा बना दिया गया। परकोटा बना देने के पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि दरबारी विद्वान था इसका, इसका चोकेलाव तालाब का निर्माण करवाया गया इसके द्वारा। किसका? चाकेलाव, चाकेलाव, चाकेलाव तालाब का निर्माण किया गया, तालाब का निर्माण अभय सिंह द्वारा करवाया गया, अभय सिंह द्वारा करवाया, ठीक है। चोकेलाव तालाब का निर्माण अभय सिंह के द्वारा करवाया गया। और देखिए तो कहा जाता है इसका दरबारी विद्वान था कर्णीदान। कर्णीदान ने सूरज प्रकाश ग्रंथ लिखा। इसमें रामचंद्र और पंजुराज और उनके चलने वाली तेरह शाखाओं का वर्णन किया गया है। रामचंद्र और पुंजराज के तेरह शाखाओं का वर्णन किया गया है। कौन सी? कर्णीदान के द्वारा कहा जाता है कि इसने अपनी रचना, किसकी अपनी रचना सूरज प्रकाश में इनका वर्णन किया जाता है। चलेगा, इसके दरबारी विद्वान के दरबारी विद्वान दरबारी विद्वान दरबारी विद्वान कर्णीदान कर्णीदान ने सूरज प्रकाश सूरज प्रकाश ग्रंथ की रचना की, सूरज प्रकाश ग्रंथ की रचना की गई, ठीक है। और बात करें तो कर्णीदान ने कहा जाता है सरबुलंद खां के साथ लड़ाई का विवरण छंदों और काव्यों और विरद श्रृंगार नामक ग्रंथ में लिखा है, ठीक है। विरद श्रृंगार के ग्रंथ में लिखा है। इसमें कहा जाता है कि लड़ाइयों का वर्णन किया गया है। लड़ाइयों का वर्णन कहा जाता है कि ये बहुत बड़ा विद्वान माना जाता है भाई। किसके दरबार में हुआ करता था कर्णीदान? ये अभय सिंह के दरबार में हुआ करता था, मारवाड़ के शासक अभय सिंह के दरबार में हुआ करता था। और इसी के साथ ही कहा जाता है क्या कंडीशन होती है, इसी के साथ इसी के समय इसी के टाइम में ही कहा जाता है कि खेजड़ली की घटना होती है। क्या होती है भाई? खेजड़ली की घटना। और खेजड़ली की घटना का जिक्र करें तो 1730 में अभय सिंह के टाइप पे खेजड़ली घटना, खेजड़ली घटना क्या है? खेजड़ली घटना 1730 में होती है। कब होती है भाई? 1730 में होती है। खेजड़ली घटना क्या होती है? तो खेजड़ली घटना में बात करें प्यारे दोस्तों, अभय सिंह अपने एक इसका जो सेनापति हुआ करता था, या फिर कह दे कि का एक सेनापति था जिसको कहा जाता है गिरधरदास भंडारी, और गिरधरदास भंडारी को ये लकड़ियाँ काटने का आदेश देता है और लकड़ियाँ काटने के लिए ये जंगल में चला जाता है और लकड़ जंगल में चले जाता है तो कहा जाता है कि जब ये लकड़ियाँ काटने लगता है उसी दौरान अमृता देवी विश्नोई के नेतृत्व में कहा जाता है कि अमृता देवी विश्नोई से मना कर देती क्या कि भाई सिर सांटे रूप रहे तो भी सस्तो जान, ऐसा कहती है। और कहा जाता है कि ये मना कर देती है, क्या करती है कि भाई हरे भरे वृक्षों को मत काट, मना करती है गिरधर दास से। लेकिन गिरधर दास कहाँ मानता, मानने वाला था ही नहीं। वो मना कर देती कि तू कौन होती है भाई पेड़ों को कटने से रोकने वाली, तू कौन होती है कि भाई बात ऐसी है कि हमारे गुरुजी हैं, उन्होंने हमें दिया है वचन कि भाई हरे पेड़ नहीं काटना चाहिए, पर्यावरण की सुरक्षा करनी चाहिए। कहा जाता है कि बात ऐसी है कि तो इसके एक भी नहीं लगी। तो कहा जाता है कि ये जो अमृता देवी विश्नोई थी ये पेड़ से चिपक जाती है और इसके साथ लगभग तीन सौ तिरसठ व्यक्ति, तीन सौ तिरसठ व्यक्ति, जिसमें से कहा जाता है सिक्सटी नाइन महिला थी और two four nine four sorry two nine four यानी कि दो सौ चौरानवे पुरुष ये क्या करते हैं, पेड़ों से चिपक कर अपनी जान दे देते हैं। लेकिन ये जो अभय सिंह का सेनापति था गिरधर दास के नेतृत्व में ये कांड किया जाता है और कांड करने के साथ कहा जाता है कि अमृता देवी को याद करने के लिए प्रतिवर्ष यहाँ पर खेजड़ली मेला मनाया जा मनाया जाता है, जिसे वृक्ष मेला भी कहा जाता है। क्या मनाया जाता है भाई? खेजड़ली का मेला मनाया जाता है। खेजड़ली के वृक्ष थे यहाँ, खेजड़ी वृक्ष से खेजड़ली तो स्थान पड़ता है, ये जोधपुर में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है भाई? जोधपुर में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? जोधपुर में पड़ता है और जोधपुर के पास ही पड़ता है। इसके पश्चात बात करें तो ये जो घटना है 1730 में, इस समय कौन शासक था? अभय सिंह। अभय सिंह का जो सेनापति था या ठीक है, उसको कौन था? गिरधरदास भंडारी। गिरधरदास भंडारी के कहने पर कहा जाता है कि यहाँ पर कितने लोगों को तीन सौ तिरसठ व्यक्ति मार दिया जाता है, पेड़ों से चिपक कर मर जाते हैं, यानी यहाँ पर इनको काट दिया जाता है। ठीक है, अमृता देवी विश्नोई के नेतृत्व में। चलेगा प्यारे दोस्तों, तो बात करें गिरधरदास खेजड़ली गांव में, खेजड़ली खेजड़ली घटना, खेजड़ली गांव में।
अभय सिंह का, अभय सिंह का सेनापति सेनापति गिरधरदास भंडारी। गिरधरदास भंडारी। हरे पेड़ काटने के लिए हरे पेड़ काटने जाता है। और जब का विरोध विरोध अमृता देवी अमृता देवी विश्नोई विश्नोई द्वारा किया जाता है। तो अमृता देवी के नेतृत्व में, अमृता देवी के नेतृत्व में लगभग लगभग तीन सौ तिरसठ व्यक्ति ने, तीन सौ तिरसठ व्यक्तियों ने पेड़ों से चिपककर चिपककर अपनी जान दी। ठीक है, इसमें कितने तीन सौ तिरसठ व्यक्तियों की बात करें, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन तो क्या थी महिलाएँ, और दो सौ चौरानवे पुरुष थे भाई। कितने? दो सौ चौरानवे पुरुष थे ये इनमें से। ठीक है, तीन सौ तिरसठ व्यक्तियों में बात करें तो दो सौ सिक्सटी नाइन तो महिलाएं थी, और कहा जाता है कि इतने सारे पुरुष थे, दो सौ चौरानवे पुरुष थे। तो इस घटना को खेजड़ली घटना के नाम से जाना जाता है, और यही घटना है जिसके बारे में कहा जाता है पेड़ों को काटने से रोकने के लिए इस घटना, ऐसी घटना घटित हो जाती है। और कहाँ पर होती है भाई खेजड़ली घटना? जोधपुर में होती है, खेजड़ली गांव में होती है। इस घटना की याद में प्रतिवर्ष, ये प्रतिवर्ष भाद्रपद शुक्ल दशमी को, कब यार दोस्तों, भाद्रपद शुक्ल दशमी को खेजड़ली मेला लगता है। क्या? भाद्रपद, भाद्रपद शुक्ल दशमी को खेजड़ली मेला लगता है। ठीक है, ये विश्व का एकमात्र, यह विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला है, वृक्ष मेला है। क्या है भाई? ये विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला है। ठीक है, याद रखिएगा, ये विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला माना जाता है और कहा जाता है कहाँ पर लगता है भाई? प्रतिवर्ष कहाँ लगता है? भाद्रपद दशमी को खेजड़ली जोधपुर में लगता है। कहाँ लगता है भाई? खेजड़ली जोधपुर में ये मेला आयोजित होता है। ठीक है, खेजड़ी की पूजा अश्विन शुक्ल दशमी को यानी कि विजयदशमी को की जाती है। खेजड़ी की पूजा की कब की जाती है भाई? खेजड़ी की पूजा, खेजड़ी की पूजा कब की जाती है? अश्विन शुक्ल दशमी, अश्विन अश्विन शुक्ल दशमी को की जाती है। कब की जाती है भाई? अश्विन शुक्ल दशमी को की जाती है या विजयादशमी यानी कि दशहरे, विजया दशमी को की जाती है। कब की जाती है भाई? विजयादशमी को की जाती है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना। यहाँ पर इसी दिन अस्त्र शस्त्रों की पूजा भी की जाती है। क्या की जाती है? खेजड़ली दिवस जो मनाया जाता है वो बारह सितंबर को मनाया जाता है। खेजड़ली खेजड़ली दिवस, खेजड़ली दिवस कब मनाया जाता है भाई? बारह सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? बारह सितंबर को मनाया जाता है। खेजड़ली दिवस जो मनाया जाता है बारह सितंबर को मनाया जाता है। ये खेजड़ी से संबंधित घटनाएं हैं प्यारे दोस्तों, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है, जब याद रखिएगा। तो ये घटनाएं कब घटित होती है? ये सत्रह सौ तीस में घटित होती है। कहाँ पर होती है भाई? खेजड़ली गांव जोधपुर में घटित होती है। ये विशेष ध्यान रखना। अमृता देवी बिश्नोई का पति कौन थे? रामू बिश्नोई। ये भी ध्यान रखना। अमृता देवी बिश्नोई इसके पति कौन थे? इसके पति की बात करें तो रामू बिश्नोई। कौन थे? रामू बिश्नोई, रामू बिश्नोई।
रामू बिश्नोई इसके पति थे, ठीक है, रामू बिश्नोई इसके पति थे, अमृता बिश्नोई की। इसकी दो पुत्रियां, इसकी दो पुत्रियां भी यहाँ पर शहीद हो गई थी, रामू बिश्नोई, खुद अमृता देवी और इसकी दो पुत्रियां और थी। दो पुत्रियों के साथ कहा जाता है ये पूरी परिवार सहित सहित शहीद हो गई थी। इस कारण कहा जाता है कि अमृता देवी बिश्नोई के नेतृत्व में ये घटना घटित हुई है। ठीक है, याद रह जाएगा, पर्यावरण सुरक्षा के लिए ये घटना घटित हुई। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। एक चीज और ध्यान रख लेनी है आपको, जो बिश्नोई समाज के लोग हैं, बिश्नोई समाज के लोग हैं जो पर्यावरण सुरक्षा के लिए अपना बलिदान तक दे देते हैं या पर्यावरण पर्यावरण सुरक्षा करते हैं, उसको खंडाना शाखा कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? खंडाना शाखा कहा जाता है। ये पर्यावरण सुरक्षा के लिए अपनी जान तक दे देते हैं। पर्यावरण की रक्षार्थ सर्वप्रथम बलिदान देने वाला कर्मा और गोरा नामक दो बिश्नोई महिलाएं थी। सबसे पहले जो पर्यावरण की सुरक्षा के लिए जो बलिदान दिया था, कर्मा और गोरा नामक महिलाओं ने दिया था। तो यहाँ ध्यान रख लेना, पर्यावरण सुरक्षा के लिए, पर्यावरण सुरक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए बलिदान देने वाले, बलिदान देने वाली देने वाले खंडाना शाखा कहलाती है, शाखा कहलाती है। ठीक है, जो किसके होते हैं? ये बिश्नोई होते हैं। कौन से होते हैं? बिश्नोई संप्रदाय के होते हैं। बिश्नोई संप्रदाय कौन से संप्रदाय के होते हैं भैया? बिश्नोई संप्रदाय के होते हैं। ठीक है, ये विशेष रूप से ध्यान रखना। इसके पश्चात पर्यावरण सुरक्षा के लिए, पर्यावरण सुरक्षा के लिए सर्वप्रथम सर्वप्रथम बलिदान देने वाली देने वाली कर्मा व गोरा थी। कर्मा व गोरा नामक महिलाएं थी।
महिलाएं। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो ये सर्वप्रथम इनके द्वारा बलिदान दिया जाता है किसके लिए, अर्थात पर्यावरण सुरक्षा के लिए। तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। तो पर्यावरण सुरक्षा के लिए अभय सिंह के टाइम पर ये घटना घटित होती है, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। इसके बाद राम सिंह शासक बनता है, तो राम सिंह ने बख्त सिंह को हराकर तो बख्त सिंह को हराकर जोधपुर पर अधिकार कर लिया। राम सिंह जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, ये सत्रह सौ उनचास से लेकर सत्रह सौ पचास तक रहता है। कब? इसके बाद अभय सिंह के बाद कहा जाता है कि बख्त सिंह शासक बनने की कोशिश करता है, लेकिन बख्त सिंह को हराकर राम सिंह शासक बन जाता है। कौन बन जाता है? राम सिंह। राम सिंह शासक बन जाता है। सत्रह सौ उनचास से लेकर सत्रह सौ पचास तक शासन करता है, अर्थात एक ही साल शासक रहता है। और ये क्या करता है, ये बख्त सिंह को हराकर राम सिंह, राम सिंह बख्त सिंह को हराकर, बख्त सिंह को हराकर, बख्त सिंह को हराकर हराकर जोधपुर का शासक बनता है, जोधपुर का शासक बनता है, शासक बना। ठीक है, तो एक ही साल तक रहता है, तो कोई विशेष काम इसके द्वारा करवाया नहीं गया। और इसके बाद जो शासक बनता है बख्त सिंह, और बख्त सिंह जो शासक बन जाता है प्यारे दोस्तों, ये भी दो साल तक रहता है। इसके बाद कौन शासक बनता है? बख्त सिंह। कौन बनता है? बख्त सिंह। और बख्त सिंह जो शासक बनता है ये सत्रह सौ पचास में बनता है, सत्रह सौ पचास में बनता है और सत्रह सौ बावन तक ये शासक करता है। कहाँ तक रहता है? सत्रह सौ पचास से लेकर सत्रह सौ बावन तक ये शासन करता है। कौन? बख्त सिंह। और बख्त सिंह के शासनकाल में कोई विशेष काम तो हुए नहीं। इसके द्वारा कहा जाता है ये अभय सिंह का भाई अजीत सिंह का पुत्र था। कहा जाता है कि जोधपुर के किले में सूरजपोल और आनंद आनंदघन के मंदिर का निर्माण करवाया, आनंदधन मंदिर का बनवाया। ठीक है, इसके द्वारा कहा जाता है अभय सिंह के भाई अजीत सिंह का पुत्र था। ये विशेष रूप से ध्यान रख लेना है। चलिएगा, अब क्या क्या इसके द्वारा कोई विशेष काम तो करवाया नहीं गया। इसके द्वारा क्या करवाया गया? जोधपुर के किले में सूरजपोल, जोधपुर जोधपुर के किले में, जोधपुर के किले में क्या करवाता है? ये सूरजपोल दरवाजे का निर्माण करवाता है। सूरज पोल दरवाजा, का निर्माण इसके द्वारा करवाया गया। उसके पश्चात बात करें, यहीं पर एक मंदिर का निर्माण करवाता है और मंदिर आनंद आनंद धन मंदिर का निर्माण करवाता है। कौन से? आनंद धन मंदिर का निर्माण करवाया, निर्माण करवाया। किसके द्वारा करवाया गया भी? ये भक्त सिंह के द्वारा करवाया जाता है। और कोई विशेष काम इसके द्वारा नहीं करवाया गया। क्यों नहीं करवाया गया भाई? बात ऐसी है, कुछ टाइम के लिए ये शासक बनता है। इसके बाद बना जाता है इसका पुत्र, भक्त सिंह का पुत्र जो शासक बनता है विजय सिंह। कौन बनता है भाई? इसके बाद जो शासक बनता है भक्त सिंह का पुत्र विजय सिंह शासक बनता है। कौन बनता है? विजय सिंह। और विजय सिंह जो शासक बनता है मारवाड़ का सत्रह सौ बावन से लेकर सत्रह सौ तिरानवे तक रहता है। कहाँ तक रहता है? सत्रह सौ तिरानवे तक शासन करता है विजय सिंह। किसका पुत्र था भाई ये? ये भक्त सिंह का पुत्र था। किसका पुत्र था भाई? ये भक्त सिंह का पुत्र था। भक्त सिंह, भक्त सिंह का पुत्र था। के पिता कौन थे भाई? भक्त सिंह का पुत्र था। ये क्या था? ये भक्त सिंह का पुत्र था और शासक बन जाता है। कब बन जाता है? इसकी मृत्यु के बाद सत्रह सौ बानवे में शासक सत्रह सौ बावन में शासक बन जाता है भाई। अब बात करें तो कहा जाता है इसके अलावा इसके इसके समय में राम सिंह ने राम सिंह ने सत्रह सौ चौवन में मराठा जयप्पा सिंधिया के नेतृत्व में जोधपुर पर आक्रमण किया था। क्या किया था? जयप्पा सिंधिया के नेतृत्व में कहा जाता है कि सत्रह सौ चौवन में क्या किया था? जोधपुर पर आक्रमण किया था। विजय सिंह ने हराकर नागौर दुर्ग का शरण चलेगा। तो इसी के समय में क्या होता है, जो राम सिंह था, राम सिंह कहा जाता है कि मराठाओं से जाकर मिल जाता है। मराठाओं से जाकर मिल जाने के पश्चात जयप्पा सिंधिया के संरक्षण में इसके नेतृत्व में सत्रह सौ चौवन में इसके ऊपर जोधपुर पर आक्रमण कर देता है। आक्रमण कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये जो विजय सिंह था, विजय सिंह यहाँ से भागकर नागौर दुर्ग में जाकर शरण लेता है। ठीक है, नागौर दुर्ग में भागकर शरण लेता है। तो राम सिंह राम सिंह के सहयोग से से मराठा जयप्पा सिंधिया ने जयप्पा सिंधिया ने सत्रह सौ चौवन में जोधपुर पर जोधपुर पर आक्रमण किया आक्रमण किया। विजय सिंह भागकर नागर दुर्ग में शरण लेता है, नागौर दुर्ग में शरण लेता है। भागकर कहाँ चला जाता है, ये नागौर दुर्ग में शरण ले लेता है भाई। इसके पश्चात बात करें तो विजय सिंह ने मराठों के विरुद्ध ठीक है, तो शरण ले लेता है। बाद में कहा जाता है सत्रह सौ पचपन में, सत्रह सौ पचपन में कहा जाता है विजय सिंह ने क्या करवा दी, ये जयप्पा की, यानी कि जयप्पा सिंधिया की क्या करवा दी, हत्या करवा दी। हत्या करवा देने के पश्चात कहा जाता है विजय सिंह बन जाता। तो विजय सिंह ने, विजय सिंह ने सत्रह सौ पचपन में जयप्पा सिंधिया की, जयप्पा सिंधिया, सिंधिया की हत्या करवा दी, हत्या करवा दी। ठीक है, सत्रह सौ पचपन में कहा जाता है कि जयप्पा सिंधिया की हत्या करवाकर वापस ये शासक बन जाता है। कहाँ का, मारवाड़ का शासक बन जाता है या जोधपुर का शासक बन जाता है। विजय सिंह ने मराठाओं के विरुद्ध कहा जाता है नागों और नागा होते हैं, वो नागा साधु होते हैं, नागा और साधु और दादू पंथियों को मिलाकर कहा जाता है सेना तैयार की ने विजय सिंह ने। विजय सिंह ने मराठाओं के विरुद्ध, मराठों के विरुद्ध, मराठों के विरुद्ध नागों व दादू पंथियों के साथ मिलकर, दादू पंथियों को मिलाकर कर सेना तैयार की, सेना तैयार की। किसके द्वारा की गई भाई? नागों और साधु दादू पंथियों को मिलाकर कहा जाता है कि इसने मराठाओं के खिलाफ सेना तैयार की और सेना तैयार करने के पश्चात कहा जाता है कि इसने इन विद्रोहियों के, एक मराठाओं के विद्रोह का दमन करने के लिए कार्य किया। इसके पश्चात कहा जाता है, ठीक है, नेक्स्ट बात करें सत्रह सौ छियासठ में कहा जाता है की बात करें प्यारे दोस्तों, सत्रह सौ छियासठ, सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में विजय सिंह, विजय सिंह और विजय सिंह कहाँ गया? नाथ द्वारा। कहाँ गया? नाथ, विजय सिंह नाथ द्वारा गया। कहाँ गया भाई? नाथ द्वारा गया। और नाथ द्वारा में कहा जाता है इसने वैष्णव धर्म को स्वीकार कर लिया। नाथ द्वारा में विजय सिंह सत्रह सौ छियासठ में विजय सिंह, सत्रह सौ छियासठ में विजय सिंह नाथ द्वारा में, नाथ द्वारा गया, गया और यहीं पर, यहीं पर इसने वैष्णव धर्म, वैष्णव धर्म स्वीकार कर लिया, वैष्णव धर्म स्वीकार कर लिया। क्या कर लिया? स्वीकार कर लिया। कौन सा धर्म स्वीकार कर लिया? वैष्णव धर्म स्वीकार कर लिया। किसके द्वारा? विजय सिंह के द्वारा कहा जाता है। नाथ द्वारा में जाकर वैष्णव धर्म स्वीकार कर लिया जाता है। अब ये वैष्णव का भक्त बन जाता है, अर्थात तो भगवान विष्णु का धर्म भक्त बन जाता है वैष्णव धर्म स्वीकार करने के पश्चात। जोधपुर में शराब और मांस की बिक्री पर रोक लगा दी के द्वारा, विजय सिंह के द्वारा जोधपुर में शराब और मांस बिक्री पर रोक लगाने वाला कौन शासक होता है भाई? विजय सिंह के द्वारा जोधपुर में मांस और शराब की बिक्री पर लोक रोक लगा दी। उसके बाद भरतपुर का शासक जवाहर सिंह जाट से इसने कहा जाता है पुष्कर में मुलाकात की थी। से मुलाकात की थी भाई पुष्कर में इससे भरतपुर के जाट शासक था जवाहर सिंह जाट से इसने मुलाकात की थी। और मुलाकात करने के पश्चात प्यारे दोस्तों सत्रह सौ सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में जवाहर सिंह और विजय सिंह ने पुष्कर में पगड़ी बदल कर पगड़ी बदल कर क्या भाई बने थे, एक दूसरे के जाट राजपूत भाई बने थे, जिसे जाट राजपूत एकत्रित होकर कहा जाता है मराठाओं के अजीज खां के दबाने की प्रतिज्ञा की थी। के मराठ मराठाओं के अजीज खां को दबाने की प्रतिज्ञा की थी। अर्थात जवाहर सिंह जाट और कौन? अजीत सिंह, सॉरी विजय सिंह ने मिलकर कहा जाता है कि इन्होंने मुलाकात की थी। कहाँ पर? पुष्कर में जाकर मिले थे। और कहाँ पर मिले भाई? अजीत, एक तो जवाहर सिंह जाट यानी कि विजय सिंह, कौन? विजय सिंह और जवाहर सिंह जाट, जवाहर जवाहर सिंह जाट, ये कहाँ का है? भरतपुर का। कहाँ का है भाई? भरतपुर का। ये दोनों कहाँ मिले?
ये मिले कहाँ पर? पुष्कर में। कहाँ मिले? पुष्कर अजमेर में। कहाँ मिले भाई? ये पुष्कर में मिले। कहाँ मिले भाई? पुष्कर में मिले। कहाँ मिले? पुष्कर में मिले। और पुष्कर में मिलने के पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों सत्रह सौ सड़सठ की, कब की बात है ये? सत्रह सौ सड़सठ में मिले और मराठाओं के खिलाफ क्या किया इन्होंने? एकीकरण किया। एकीकरण किया, एक प्रतिज्ञा की कि हम मराठाओं को यहाँ से उखाड़ फेंकेंगे या मराठाओं के खिलाफ युद्ध। दोनों ने मिलकर क्या किया? एकीकरण किया। और कहा जाता है कि मराठाओं के खिलाफ एकीकरण करने के, ठीक है, चलिएगा, इन्होंने इन दोनों की बात कर रहे हैं, विजय सिंह, विजय सिंह व जवाहर सिंह ने आपस में, आपस में पगड़ी बदलकर, पगड़ी बदलकर एक दूसरे के, एक दूसरे का एकीकरण किया, एकीकरण किया तथा चलिए नेक्स्ट बात करें, इन्होंने ऐसा इसलिए किया मराठाओं के खिलाफ लड़ने के लिए। इन्होंने, इन्होंने मराठा के खिलाफ, मराठाओं के खिलाफ लड़ने के लिए, लिए ठीक है, एकीकरण किया था। चलिए इसके पश्चात बात करें तो कहा जाता है कि जाट और राजपूत एकीकृत होकर मराठाओं के अजीज खां को दबाने की प्रतिज्ञा की। जाट व राजपूतों ने एकीकृत होकर, एकीकृत होकर मराठा अजीज खां, अजीज खां को दबाने की प्रतिज्ञा की।
ठीक है भाई, ये मराठाओं के खिलाफ एक हो जाते हैं। एक हो जाने के पश्चात अजीज आने की प्रतिज्ञा की जाती है, के द्वारा की जाती है भाई, ये मराठा अजीज खां के द्वारा करी जाती है। इसके बाद का बात करते हैं इसके द्वारा विजयशाही सिक्के चलाए गए थे। इसके द्वारा विजयशाही सिक्के, विजय शाही सिक्के, विजयशाही सिक्के। और विजयशाही सिक्के किसके द्वारा चलाए गए थे? ये भी विजय सिंह के द्वारा चलाए गए थे भाई। सत्रह सौ इक्यासी में शाह आलम द्वितीय के समय जोधपुर में टकसाल खोली तथा विजयशाही सिक्के चलाए। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखें, सत्रह सौ इक्यासी में शाह आलम द्वितीय के समय शाह आलम मुगल बादशाह कौन था? द्वितीय के समय जोधपुर में टकसाल खोली और यहाँ पर विजयशाही सिक्के चलाए। विजयशाही सिक्के चलाए। ठीक है, विशेष रूप से ध्यान रखना है, विजयशाही सिक्के किसके द्वारा चलाए गए भी? विजय सिंह के द्वारा चलाए गए। किसके द्वारा चलाए गए भी? विजय सिंह के द्वारा चलाए गए। कहाँ का शासक था भाई? विजय सिंह। विजय सिंह आपके मारवाड़ का शासक विजय सिंह के द्वारा चलाए गए थे। रखना, इन सिक्कों पर शाह आलम द्वितीय का नाम था। इन सिक्कों पर किसका नाम लिखवाया था इसने? शाह आलम द्वितीय का नाम लिखवाया था। इन सिक्कों पर, इन सिक्कों पर, इन सिक्कों पर शाह आलम द्वितीय का नाम था। का नाम लिखवाया भाई इसने? इन सिक्कों पर मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय का नाम। ये भाई विशेष रूप से ध्यान रखना ये सारी चीजें के बारे में। शाह आलम द्वितीय के नाम लिखवाया जाता है, किसके द्वारा लिखाया जाता है? विजय सिंह के द्वारा लिखवाया जाता है। ये विशेष रूप से आपको ध्यान रखना। चलिएगा।
चलिए भाई, ठीक है प्यारे दोस्तों, तो ये विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, ये सारी की सारी चीजें विजय सिंह से। चलिए इसके पश्चात बात करें, चलेगा प्यारे दोस्तों, विजय सिंह की एक पासवान हुआ करती थी जिसका नाम था गुलाब राय। इसकी पासवान थी, क्या पासवान, क्या थी पासवान, का नाम क्या था? गुलाब राय। क्या नाम था? पासवान हुआ करती थी गुलाब राय। क्या नाम थी? गुलाब राय, इसकी पासवान थी। ठीक है, अब पासवान यानी कि प्रेमिका की पासवान रानी गुलाब राय ने कहा जाता है श्यामल दास ने मारवाड़ की नूरजहां और विजय सिंह को जहांगीर का नमूना कहा था। ठीक है, पासवान थी और जहांगीर कहा जाता है कि श्यामल दास, कवि राजा श्यामल दास ने क्या कहा था भाई? पासवान गुलाब राय को नूरजहां कहकर संबोधित किया था और विजय सिंह को क्या कहा था? जहांगीर कहा था। क्या कहा था? जहांगीर का नमूना कहा था। इस रूप से ध्यान रखना। इसकी विजय सिंह की पासवान, विजय सिंह की पासवान गुलाब राय को, गुलाब राय को कवि राजा श्यामल दास ने, श्यामल दास ने, श्यामल दास ने नूर जहां कहा, नूर जहां कहा। ठीक है, और विजय सिंह को, और विजय सिंह को जहांगीर, जहांगीर का नमूना कहा। क्या कहा भाई? जहांगीर का नमूना कहकर संबोधित किया। किसके द्वारा? श्यामल दास के द्वारा, जो कवि राजा श्यामल दास थे। गुलाब राय ने कहा जाता है गुलाब सागर, रानीसर तालाब, महिला बाग, झालरा बनवाया। चलिए, गुलाब राय ने, गुलाब राय ने किस किस का निर्माण करवाया प्यारे दोस्तों? तो गुलाब सागर और रानीसर तालाब, गुलाब सागर, रानीसर, रानीसर तालाब, रानीसर तालाब और एक झालरा भी बनवाया प्यारे दोस्तों, महिला बाग का झालरा, महिला महिला बाग का झालरा बनवाया। ठीक है, ये गुलाब राय के द्वारा इसके निर्माण करवाए गए थे भाई। ये किसकी पासवान हुआ करती थी? विजय सिंह पासवान हुआ करती थी। कहा जाता है सत्रह सौ बानवे में राठौड़ी सरदारों ने गुलाब राय की हत्या करवा दी। राठौड़ी सरदारों ने सत्रह सौ बानवे ईस्वी में राठौड़ी सरदारों ने गुलाब राय की हत्या करवा दी। सत्रह सौ कब? सत्रह सौ बानवे ईस्वी। की बात करें रेल भाव या रेल भाव कर लगाया गया विजय सिंह के द्वारा। रेल भाव कौन सा? रेल, रेल यानी कि जो फसल को रेलते हैं वो वाला रेल, रेल भाव कर विजय सिंह द्वारा लगाया गया। ठीक है, रेल भाव कर विजय सिंह द्वारा लगाया गया। तो ये विशेष रूप से ध्यान रखनी है। पासवान थी भाई। इसके बाद जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट बात करें, इसके बाद विजय सिंह जाती है और इसके बाद जो शासक बनता है भीम, कौन बनता है भाई? भीम सिंह शासक बनता है। कौन बनता है? भीम सिंह। भीम सिंह शासक बन जाता है। वही कहाँ का? मारवाड़ का शासक भीम बन जाता है। सत्रह सौ तिरानवे से और अठारह सौ तीन तक शासक रहता है। सत्रह सौ सत्रह सौ तिरानवे से अठारह सौ तीन तक शासक रहता है। भीम सिंह शासक बन जाता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। भीम सिंह शासक बन जाता है। भीम सिंह के बारे में कहा जाता है कि सत्रह सौ निन्यानवे मेवाड़ में भीम सिंह की पुत्री कृष्णा से एक विवाह का रिश्ता हुआ था। उसके बाद कहा जाता है।
चलिएगा, तो भीम सिंह शासक बन जाता है। तो इसके बारे में कहा जाता है इसी के टाइम पे कृष्णा कुमारी का विवाद जो सामने आया था इसी के टाइम का था भाई, इसी के टाइम पे क्या था, इसी के टाइम का कृष्णा कुमारी का विवाद होता है। और ये कहा जाता है कि भीम सिंह की ही मानी जाती है, जो मेवाड़ के साथ इसका विवाह का संबंध कर दिया जाता है। चलेगा प्यारे दोस्तों, इसके बारे में नेक्स्ट क्लास में पढ़ते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी प्यारे दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे साथियों, और जुड़े रहिए dj sir classes के साथ। और अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया जो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है वो शेयर कर दे, और लाइक और शेयर का बटन दबा दे भाई। जय हिंद, जय भारत।